हलो फ्रेंड्स, मेरे चानेल में आप लोगों का स्वागत है आज मैं भूने हुए चने का एक रेसिपी बना कर दिखाने वाली हूँ ये भूना चना है तो नमकीन पर इसके उपर जब चिनी कपरत पड़ता है तो नमकीन और मीठा दोनों मिला कर एक बहुत टेस्टी स्वाध हो जाता है ये चना बड़ा कुरकुरा होता है और बच्चों को इसका स्वाध बड़ी अच्छा लगता है ये डिस्ट बनाने के लिए मैंने बाजार से धाइसो ग्राम भूने हुए चने लेकर आई और इसका मैं छिलका नहीं उतारी इसी तरह रहने दी छिलकों में विटामीन रहता है और छिलकों सहीद बनाने में ये टेस्टी लगता है ये डिस बनाने के लिए मैंने एक फ्राइंग पैन गैस पर चड़ा के उसमें आधा कप पानी डाल कर दो कप चीनी इसके अंदर डाल दी और अब इसको बॉलिंग टेंपरेचर में लाने का बाद करीब लग जाएगा 10-12 मिनिट सही कंसिस्टेंसी आने में पानी के अंदर जब चीनी बॉल होता है तो उस वक्त गैस विडियम पर ही रगना ठीक रहता है और इसको चलाते रहना होगा देखिए हम लोग का करीब 12-13 मिनिट हो गया है कैसा जहांग आ रहा है चीनी में मैं हाथ में लेकर देखी चिप-चिप कर रहा है इसका मतलब हो गय है मैं सब इतना में मेरे पास चना था उसके अंदर डाल दी फ्राइंक पन के अंदर अब खोब अच्छे से चला चला कर जैसे हर चने के ऊपर चीनी का कोटिंग पढ़ जाए एकदम कंटिनुवसली चलाते रहना होगा दिखिएगा चलाते चलाते ये धीरे धीरे इसका टे अच्छर करने लगा चीनी और कोटिंग सब चने में भी अच्छे से लग जाएगा देखिए वाइट वाइट दिखने लगा है इसका मतलब चीनी मेरा सुखने लगा है और मेरा पकवान भी रेडी हो गया है अब मैं ग्यास बंद कर दूंगी और नीचे उतार के ठंडा करके बत्र में निकाल लेंगी दिखिए पहले तुमारा प्लेट में निकाल गूँ हो ये जखो बच्छे से ठंडा हो जाएगा तब एक बोयाम में या कोई भी कांच का जार में इसको रख कर आप कभी भी निकाल-निकाल कर बच्छों को दे सकते ह आपने भी खा सकते हैं क्योंकि यह बहुत ही टेस्टी होता है आपको भी हो सकता है यह नमकिन कुर्कुरा मिठा जाना अच्छा लगे ओके फ्रेंड्स उमीद है आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा क्योंकि यह सक चटपटा चीट सभी को पसंद है अगर आपको भी पसंद आए तो आप जरूर बना कर देखिएगा बहुत अच्छा लगेगा आपको आपका बच्चों को ओके फ्रेंड्स आज इतना ही मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज बाई नमस्कार